नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं हमारा YouTube channel TS tailor point. आज इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कटोरी ब्लाउज का नाप कैसे लेते हैं। अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दे और बेल आइकन के बटन को प्रेस कर दे ताकि मेरे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। तो चलिए शुरू करते हैं कटोरी ब्लाउज का नाप कैसे लेते हैं। सबसे पहले हम लंबाई का माप लेते हैं। इंची टेप को यहाँ से बिल्कुल किनारे से जहाँ पर सिलाई हुआ है वहाँ पर ऐसे रखते हैं और ऐसे यहाँ लास्ट तक के लेते हैं। इसका ब्लाउज का लंबाई है तेरह इंच। अब आ जाते हैं सीना, चेस्ट, जिसको चेस्ट बोलते हैं। चेस्ट का नाप कैसे लेते हैं, यहाँ से जहाँ पर सिलाई हुआ है ये यहाँ पर, वहाँ पर टेप को रखते हैं और ऐसे हल्का हल्का खींचकर ऐसे माप लेते हैं। इसका सीना है इक्कीस इंच, तो इक्कीस दूनी बयालीस इंच इसका चेस्ट होगा। अब आ जाते हैं इसका शोल्डर। शोल्डर का माप कैसे लेते हैं, ब्लाउज को ऐसे रखते हैं बटन लगा के ऐसे बराबर से सेट कर लेते हैं और यहाँ से यहाँ तक, तो इसका शोल्डर है ग्यारह इंच। अब आ जाते हैं आर्म होल की गहराई। आर्म होल की गहराई कैसे लेते हैं, ब्लाउज को ऐसे बराबर से रखते हैं और ऐसे जहाँ पर ऐसे गहराई हुआ है इसका टेप को यहाँ पर रखेंगे और यहाँ से ऐसे देखेंगे। इसका है आर्म होल की गहराई पाँच इंच। अब आ जाते हैं इसका कटोरी। इसका कटोरी है यहाँ से ऐसे रखेंगे छः इंच, इसका कटोरी है छः इंच। अब इसका सामने का गला देखते हैं क्या है। इसका सामने का गला मा, कैसे मापते हैं, दो तरह से माप लेते हैं सामने गला को, या तो फिर एक तरह से पहला माप लेंगे, यहाँ से टेप को रखेंगे और जहाँ पर गला बना हुआ है, स्टार्ट हुआ है, वहाँ पर सीधी लाइन में कितना दूरी पर आ रहा है उसको देखते हैं। तो ये है इसका गला छः इंच, छः इंच की गहराई है गला की। अब यहाँ से एक और तरीके से माप लेते हैं, यहाँ पर रखते हैं टेप को और ऐसे तिरछा तिरछा ऐसे रखेंगे तो इसका सात इंच आ रहा है, ये सात इंच आ रहा है। अब गले की गहराई, गहराई मापते हैं ऐसे, गले की गहराई है सिक्स इंच। अब आ जाते हैं कमर। कमर का माप कैसे लेते हैं हम बता रहे हैं अभी। बटन को खोल लीजिए, उसके बाद टेप को यहाँ से लास्ट तक ऐसे रखिए और यहाँ तक, ये यहाँ तक रखिए, इसका आ रहा है साढ़े तैंतीस इंच, इसका कमर है साढ़े तैंतीस इंच। अब आ जाते हैं आस्तीन। आस्तीन की लंबाई यहाँ पर बिल्कुल बराबर से ऐसे रख लेंगे और यहाँ पर जहाँ पर आस्तीन ज्वाइंट हुआ है शोल्डर में, वहीं पर टेप को रखेंगे और देखेंगे इसका आस्तीन है साढ़े चार इंच। अब आ जाते हैं इसका मोहरी। मोहरी कितना है देख लेते हैं। इसका मोहरी है छः इंच, इसका मोहरी है छः इंच। अब आर्म होल का कैसे माप लेते हैं, आर्म होल साढ़े छः इंच, इसका आर्म होल है साढ़े छः इंच। बहुत से लोग क्या है ऐसे मापते हैं, यहाँ पर ऐसे ऐसे रख लेते हैं और यहाँ पर ऐसे माप लेते हैं बहुत सारे। यानी हर लोगों का अलग-अलग तरीका से मापने का अपना तरीका होता है। तो मैं यहाँ से यहाँ से बिल्कुल सिलाई जहाँ से हुआ है वहीं से रखता हूँ और यहाँ पर ऐसे सीधा उसको माप लेता हूँ। तो इस पीछे गला कितना है उसको माप लेते हैं। हमको मालूम है कि हमारा जो ब्लाउज का लंबाई है वो है तेरह इंच। तो हम क्या करेंगे, टेप को ऐसे यहाँ पर लास्ट में रखेंगे, ये लास्ट में रखेंगे ऐसे, और यहाँ पर ऐसे देखते हैं। दो तरीके पीछे गला को भी दो तरीके से माप लेते हैं। पहला तरीका ये है कि लास्ट तक यहाँ तेरह हमारा ब्लाउज का लंबाई है, मापे हैं तेरह इंच, तो हम तेरह को यहाँ से रखेंगे और ऐसे देख लेंगे, यानी हमारा पीछे गला है साढ़े नौ इंच, पीछे गला की गहराई है साढ़े नौ इंच। एक तरह से और माप लेते हैं, मैं जो माप लेता हूँ वो बता रहा हूँ आप लोगों को। मैं माप लेता हूँ, यहाँ से ऐसे टेप को रखता हूँ और यहाँ से इसकी पीछे गला है साढ़े तीन इंच। मतलब दोनों तरह तरीका से आप माप लो तो एक ही निकलेगा। तो इसका पीछे गला है साढ़े तीन इंच। तो इस तरह से ब्लाउज का माप लेते हैं। कई लोग अलग-अलग तरीके से माप लेते हैं, लेकिन मैं इसी तरीके से माप लेता हूँ। और हर लोग अलग-अलग तरीके से माप लेंगे फिर भी कोई डिफरेंस नहीं आएगा। जितना अगर चेस्ट मान ले जाए इक्कीस है तो वो कोई किसी भी तरह से माप ले वो इक्कीस ही आएगा। तो इस तरह से ब्लाउज का माप लेते हैं।